चिल्लमपुर नाम का एक छोटा सा गाउ था गाउ में बड़ी सी नदी थी नदी किनारे मनोज का घर था मनोज पडोस के गाउ में नौकरी करता था मनोज रोज नदी से बोट में बैठ कर पडोस के गाउ नौकरी करने जाता शाम को फिर बोट में बैठ कर अपने गाउं अपने घर चला आता एक दिन मनोज ने बाइक खरीद ली बाइक लेकर घर आया तो पत्नी सरला बूली बाइक क्यों लाए? रोज बोट से अप डाउन करते हो ये बाइक तो बेकार पड़ी रहेगी हाँ यार ये तो मैंने सोचा ही नहीं अगर ये बाइक पानी में चलती तो कितना अच्छा होता फिर ये बाइक वाटर बाइक बन जाती लेकिन ऐसा होगा नहीं भूल जाओ सरला की बात सुनकर मनोज के दिमाग में वाटर बाइक गूमने लगी और मनोज बाइक लेकर कालूराम के गैरेज पर आया यार कालूराम बाइक बेकार पड़ी रहेगी इसे वाटर बाइक बना दो मनोज की बात सुनकर कालूराम बोला पाकल हो गया हो क्या इसे वाटर बाइक बनाना हम दोनों की आउकाद से बाहर है क्यो नहीं बना सकते हम वाटर बाइक स्वेमिंग करते वक्त हम क्या करते हैं पानी को पीछे खीचते हैं इसलिए तो तैरते हुए आगे बढ़ते हैं ये बाईक है पानी पीछे कैसे खीचेगी कैसे आगे बढ़ेगी एक काम कर ये बाईक मुझे बेज दे निराश मनोज बाईक लेकर घर आया दर्वाजे के सामने सरला खड़ी थी सरला बोली मार्किट से एक टेबल फैन लेकर आओ मनोज मार्किट आया टेबल फैन की दुकान में घुसा और वहाँ धेर सारे फैन घूम रहे थे दुकानदार एक टेबल फैन लाया और बुरा इसे ले जाईए पहला पटन दबाते ही आसमानी हवा खीच लिता है दूसरा तीसरा पटन दबाने की जरूरत भी नहीं पड़ती दुकानदार की बात सुनकर मनोज का दिमाग फैन की तरह दोड़ने लगा अगर ये हवा खीच सकता है तो पानी भी खीचता होगा ट्राय करके देखेंगे मन पक्का करके मनोज दुकान से तीन टेबल फैन उठाकर घर चला आया तीन फैन देखकर सरला बोली एक फैन मांगा था तीन क्यों लाए एक तुम्हारे लिए दो हमारे लिए फिर क्या मनोज ने बाइक के दोनों टायर खोल कर टायर की जगा टेबल फैन फिट करवा दिये फैन तो फिट हो गए अब हैंडल पर बटन सेट कर देता हूँ और एक अच्छी खासी बैटरी लगवा देता हूँ थोड़ी देर बाद वो भी काम हुआ और मनोज बाइक लेकर नदी में उत्रा बाइक पर बैट गया और पहला बटन दबाया जैसे ही पहला बटन दबाया कमाल हो गया फैन घूमने लगे नदी का पानी पीछे खीचने लगे और बाइक तेजी से पानी पर तैरती हुई दोड़ने लगी ये देखकर मनोज की खुशी का ठिकाना नहीं रहा याहू वा कितना मजा रहा है दो घंटे मनोज वाटर बाइक से नदी की सवारी करता रहा जैसे ही वो किनारे पर पहुँचा काफी लोग उसकी वाटर बाइक देखने मौजूद थे कालू राम भी आँख फाड़ कर देख रहा था कालू राम ठान लिया तो कोई भी काम अवकाद के बाहर नहीं होता गैरेज बेच दे नहीं तो अपना एटिटूड बदल दे मनोज रोज सुभा टेबल फैन बाइक लेकर नदी के पानी में तैरता हुआ पडोस के गाउन नौकरी करने जाता और वाटर बाइक से ही घर लोट आता छुट्टी के दिन वो सरला को भी अपनी बाइक पर बिठा कर नदी खुमा लाता इधर कालू राम का एगो हर्ट हो गया था उसके कस्टमर भी उसे ताना मारने लगे थे कालू राम कुछ सीखो मनोज से उसने वोटर बाइक बना दी और तू पंचर भी ठीक से नहीं बनाता कालू राम काफी गुस्सा हो गया और एक रात मनोज के घर आया बाहर मनोज की वाटर बाइक खड़ी थी बहुत हवा में उड़ रहा है ना अब बाइक का सिस्टम ही भी याड़ देता हूँ कालू राम ने बाइक के हैंडल का तीसरा बटन गुस्से में दबाया तो अचानक डोनों फैन जोर से घूमने लगे और बाइक कालू राम को जटके से उठा कर आसमान में उड़ने लगी कालू राम डर गया और बाइक से लटक कर चिलाने लगा बचाओ बचाओ मनोज बचाओ बचाओ कालू राम की आवाज सुनकर मनोज और सरला बाहर आए और कालू राम को बाइक के साथ हवा में उड़ता देखकर हैरान रह गए अबे देख क्या रहा है नीचे उतार मुझे अबे बाइक उपर कैसे उड़ रही है क्या किया था तुने मैंने बस तीसरा बटन दबाया था सरला इसे नीचे कैसे लाए सरला भी सोच में पढ़ गई और फिर जोर से चिल्लाई अब एक नमबर का बटन दबाओ तैन अराम से नीचे लेंड हो जाएगा कालू राम ने बड़ी मुश्किल से एक नमबर का बटन दबाया फैन स्लो हो गया और बाइक दीरे धीरे नीचे लेंड हो गई मनोज ने तुरंथ फैन बंद कर दिये और बाइक के साथ साथ कालू राम को भी संभाल लिया माफ करना दोस्त, तुम्हारा सिस्टम बिगाडने की चकर में मेरा ही सिस्टम बिगड गया जो होता है अच्छे के लिए होता है मैंने तीसरा बटन कभी दबाया ही नहीं था लेकिन आज तुम्हारी वज़र से मालुम हुआ कि तीसरा बटन दबाने से ये बाइक उड़ भी सकती है फिर क्या था? दूसरे दिन मनोज उड़ते हुए नौकरी पर पहुचा फैन के तीसरे बटन से बाइक वाटर बाइक के साथ साथ हवाई बाइक भी बन गई और मनोज कभी पानी के उपर तो कभी हवा के उपर तैरते हुए जिन्दगी के रास्ते कातने लगा बहुत पुराने समय की बात है किसी गाउं में चंदर नाम का एक लड़का रहता था चंदर बहुत खुश था क्योंकि कुछ दिनों बाद चंदर की बराद जाने वाली थी उस समय शादी के बाद दूलहन को डोली में बैठा कर ससुराल लाया जाता था और ये नियम था कि डोली के अंदर से जो भी निकलेगा लड़के को उसी को दूलहन के रूप में स्विकार करना पड़ेगा चंदर आज अपनी हूने वाली दूलहन के लिए डोली बुक कराने जा रहा था मा जल्दी खाना लगा दो आज मैं डोली की बात करने जा रहा हूँ बेटा हमारी बहु के लिए शीशम की लकड़ी की डोली ही ले कराना मा आप चिंता ना करे मैं शीशम की डोली की ही बात करके आऊंगा उस जमाने में शीशम की लकड़ी की डोली सबसे अच्छी मानी जाती थी चंदर की बारात का खूब जोरदार स्वागत हुआ अगले दिन विदाई का समय आया मा पिता जी आपकी बहुत याद आएगी दुलहन डोली में बैठी लोगों ने डोली उठाई और बारात लोट पड़ी लोटते समय बारात जंगल के विश्राम ग्रह के लिए रुकी भाईयो थोड़ी देर आराम कर लो किसी को पेशाब जाना हो तो चले जाओ कुछ खाना पीना हो तो खालो डोली उठाने वालों ने थोड़ी देर के लिए डोली रखती और विश्राम करने लगे कुछ देर बात बारात ने फिर अपना सफर शुरू किया और शाम तक गाउं लोट आई चंदर की मा और गाउं की अन्य औरतें दुलहन का स्वागत करने के लिए डोली के पास गई बहू बाहर आजाओ ससुराल आ गया है डोली के अंदर से बहू बाहर ही नहीं निकलती चंदर की मा दोबारा आवाज लगा देती है बहु बाहर आजाओ, सो गई क्या डोली में बहु फिर भी बाहर नहीं निकली, गाँवालों की उत्षुकता बढ़ गई आखिर चंदर की मा ने खुट डोली का परदा हटाया उसकी आखें पटी रह गई हाई राम, इसमें तो एक भालू है पूरे गाँव में खबर बिजली की तरह फैल गई कि चंदर की डोली से बहु की जगा एक भालू नहीं निकलाई है ये कैसे हो सकता है, डोली से दुलहन कहां चली गई गाँव के मुखिया वहां पहुचते हैं नहीं, नियम और रिवाज के मुताबिक चंदर को इस भालू को ही अपनी बहु मानना पड़ेगा मैं भालू को अपनी बहु नहीं मान सकता इस डोली में जरूर कोई जादू है इसने मेरी बहु को भालू बना दिया डोली में कोई जादू कैसे हो सकता है पूरा गाउ रिती रिवाजों के हिसाब से चलता है तुम्हें भी नियम और रिती रिवाज मानने पड़ेंगे उस समय रिती रिवाज सभी को मानने पड़ते थे गाउ बालों ने चंदर के उपर दवाब डाला और चंदर को भालूनी को ही अपनी बहु के रूप में स्वीकार करना पड़ा कुछ दिनों बात मुखिया के लड़के की शादी तै हुई मुखिया के लड़के की बहु भी उसी गाउं से आनी थी जिस गाउं से चंदर की शादी हुई थी मुखिया के लड़के की बराद भी लोटते समय उसी जंगल में रुकी जहां चंदर की बराद रुकी थी भालू से शादी हो जाने के कारण चंदर पागल जैसा हो गया था वो हर समय अपनी बहु को ही ढूनता रहता था मेरी दुलन कहां चली गई डोली यहीं पर रुकी थी कहां गई मेरी दुलन मैं एक भालूनी को अपनी पतनी नहीं बना सकता अरे ओ चंदर कहां जा रहे हो वापस आ जाओ बाराद निकल रही है मुखिया के बेटे की बहु की डोली गाउ पहुंची गाउ की औरते बहु का स्वागत करने आई जब डोली का पर्दा हताया गया तो डोली में लोमडी निकली पूरा गाउ लोमडी को देखने के लिए इकटा हो गया दुलहन कहां चली गई और इस डोली में भालुनी कहां से आ गई कहीं से भी आई हो मुख्याजी अब आपके बेटे को भालुनी को ही बहु के रूप में स्विकार करना पड़ेगा मैंने भी भालु को अपनी बहु के रूप में स्विकार किया रीती, रिवाज और नियम माने अब आपको भी मानने पड़ेंगे उस बार गाउं में जितनी भी शादिया हुई उनमें डोली से दुलहन गायब हो जाती और डोली के अंदर कोई जानवर निकल आता आखिर गाउं के लोग बहुत परिशान हो गए और उन्होंने ठान लिया कि वो जानकर ही रहेंगे कि आखिर दुलहन कहाँ गायब हो जाती है डोली में कोई जादू है या फिर कोई और बात है एक बात गाउं के लोगों ने बारात को लोटाल कर लाने का नातक किया उन्होंने डोली में एक आदमी को बिठा दिया और डोली को जंगल में रखकर विश्राम करने लगे डोली के अंदर बैठे आदमी ने देखा ये नीचे जमीन से कोई डोली का फर्श काट रहा है वो एक लड़की का हाथ था आदमी ने हाथ पकड़ लिया और शोर मचा दिया आ जाओ गाओंवालो दुलहन चोर पकड़ा गया जल्दी आओ वो जमीन के अंदर घुसा हुआ है गाओं के लोग इखटे हो गए और उन्होंने हाथ खीच कर जमीन से एक लड़की को बाहा निकाल लिया तो तुम ही हो जो हम लोगों की दुलन चुरा रही हो हम समझ रहे थे कि डूली में कोई जादू है हाँ मैं ही हूँ तुम्हारे गाओं से मेरे शादी तै हुई थी धीरज नाम का लड़का याद है हाँ याद है वो शादी नहीं हो पाई थी वो शादी इसलिए नहीं हो पाई थी क्योंकि मेरे मम्मी पापा धीरज के लिए पर्याप्त दहेज नहीं दे पाई थी हमने अपना सब कुछ बेच कर पैसो का इंतजाम किया फिर भी थोड़े से रुपए के लिए धीरज के परिवार ने शादी से मना कर दिया मैंने उस दिन ठान लिया कि धीरज के गाउं में अब किसी लड़के की बहु नहीं पहुँचेगी मैं दुलहनों को जमीन के गुपत रास्ते से अपनी जोबड़ी में ले जाती थी और उनकी जगा कोई जानवर डोली में रख देती थी तुम लोगों की दुलहने मेरे पास है चंदर और मुखिया लड़की से माफी मांगते है तुम पर जो बीती उसके लिए हम सभी गाउं वाले बहुत शर्मिंदा हैं लेकिन तुम चिंता मत करो मैं धीरज के पिता से बात करूंगा और तुम्हारी शादी हमारे ही गाउं में होगी लेकिन क्रिपा करके हमारी बहुये लोटा दो गाउं के जवान लड़के पागल हुए जा रहे हैं चंदर और गाउं के बाकी लड़कों को अपनी दुलहने मिल जाती है और दुलहन चोरी करने वाली लड़की की भी दीरत से शादी करा दी जाती है उस दिन के बाद से गाउं वाले खुशी-खुशी रहने लगते हैं